लाइव देख सकते हो हमारा यहाँ पर पचास हजार रुपये का जो लोन है वो बिना किसी डॉक्यूमेंट के अप्रूव हो चुका है। ऊपर की तरफ लिखा हुआ है congratulations, here is the best offer for you, loan amount approved up to पचास हजार रुपये, मतलब पचास हजार रुपये आप लोन ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपकी जो ईएमआई स्टार्ट होगी वो दो हज़ार तीन सौ इकतालीस रुपये पर मंथ होगी और आपको जो लोन मिलेगा वो टोटल चौबीस महीनों के लिए मिलेगा।
सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे और पाँच मिनट के अंदर पचास हजार रुपए या तो आपके बैंक अकाउंट के अंदर होंगे या फिर आपके पेटीएम के अंदर होंगे, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा लोन ऐप बताने वाला हूं जिस वाले मोबाइल एप्लीकेशन से अगर आपके पास किसी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है, ना आपके पास बैंक स्टेटमेंट है, ना आपके पास आईटीआर रिटर्न है, ना आपके पास जीएसटी बिल है और ना ही आपके पास सैलरी स्लिप है। इसके अलावा अगर आपका सिबिल स्कोर कम है, आपने पहले कभी लोन नहीं लिया है और अगर आप इस वाले मोबाइल ऐप से लोन के लिए अप्लाई करोगे तो यहां से आप एक हजार रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक का इंस्टेंट पर्सनल लोन बिना किसी डॉक्यूमेंट के ले पाओगे। इसके अलावा इस ऐप के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा कि यहां पर लोन के लिए आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना देना होगा, कितने दिनों के लिए आपको लोन मिलेगा, प्रोसेसिंग चार्ज क्या लगेगा, फोरक्लोजर चार्ज क्या रहेगा, इसके अलावा ईएमआई का रिपेमेंट आपको कैसे करना है, ये सारी चीजें मैं आपको यहाँ पर step by step live apply करके बताने वाला हूं। तो मैं आपको यहाँ पर लोन अप्लाई करने का प्रोसेस बताऊं तो उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस वाले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो नीचे यहाँ पर आपको वीडियो को लाइक करने का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सबसे पहले आप वीडियो को एक लाइक कर दो। इसके अलावा अगर आपने अभी तक इस वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे यहाँ पर आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे इस वाले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से जाओ और इस वाले टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लो, क्योंकि फ्यूचर में अगर आपको लोन से रिलेटेड कोई भी न्यू ऑफर देखना हो या फिर कोई भी न्यू स्कीम देखनी हो तो उसका जो अपडेट होता है, उसका जो नोटिफिकेशन होता है वो सबसे पहले आपको इसी वाले टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलता है।
अगर आप इसकी प्ले स्टोर पर रेटिंग देखोगे तो 4.3 की इसकी रेटिंग है। इसके अलावा 10 मिलियन से ज़्यादा इसके डाउनलोडर्स हैं। लोन लेने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक करो, ऐप को डाउनलोड करो और डाउनलोड करने के बाद ओपन करो। ओपन करते ही आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। तो यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलेगा लोन्स एंड कार्ड का, आपको लोन्स एंड कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको सेकंड नंबर वाला ऑप्शन मिल जाएगा पर्सनल लोन का। आपको पर्सनल लोन पर क्लिक करना है। पर्सनल लोन पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने कुछ परमिशन मांगी जाएगी, आपको अलो करना है। उसके बाद आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर लोन का जो एग्जाम्पल है वो आपको बताया हुआ है कि मान लीजिए अगर आपको यहाँ पर पाँच लाख रुपए का लोन मिलता है तो यहाँ पर आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा वो सोलह परसेंट रहेगा। लोन जो आपको मिलेगा वो आप टोटल छत्तीस महीनों तक आप लोन ले सकते हैं। प्रोसेसिंग फीस आपकी जो रहेगी वो दो परसेंट आपसे चार्ज की जाएगी। इसके अलावा आपका जो एनुअल परसेंटेज रेट रहेगा वो साढ़े सत्रह परसेंट रहेगा।
इस
इसके अलावा डबल I F L और टाटा कैपिटल इसके लेंडिंग पार्टनर है जिनसे आपको लोन मिलेगा। लोन लेने के लिए बस आपको चेक your offer पर क्लिक करना है।
है।
यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, गेट ओटीपी पर क्लिक करना है, मोबाइल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालकर सबमिट करना है।
उस
उसके बाद यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, अपना लास्ट नेम डालना है, आपकी ईमेल आईडी डालनी है और let's go करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, नीचे आपको अपना जो भी फर्स्ट नेम है वो डालना है, मिडल नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, नीचे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, अपने एरिया का पिन कोड डालना है, चेकबॉक्स पर क्लिक करना है और वैलिडेट डिटेल्स पर क्लिक करना है।
है।
उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आप सैलरीड पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हो, तो जो भी आप हो उसको आपको सिलेक्ट करना है।
उसके
आपकी मंथली प्रॉफिट आपका कितना है वो आपको सिलेक्ट करना है, वो लिखना है। जो भी आप करते हो उस वाले बिजनेस का नाम लिखना है, ईमेल आईडी लिखनी है, आपको लोन किस लिए चाहिए वो रीजन लिखना है, आपको अपनी ईमेल आईडी लिखनी है। उसके बाद चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक करना है।
उस
उसके बाद आप जितने रुपए के लोन के लिए एलिजिबल होंगे वो आपके सामने आ जाएगा, जिसे आप देख सकते हो हम यहाँ पर पचास हजार रुपए के लोन के लिए एलिजिबल हैं और हमारे सामने लिखा हुआ आ चुका है कि आप पचास हजार रुपए का जो लोन है वो चौबीस महीनों के लिए ले सकते हो। अट्ठारह परसेंट पर एनम आपका इंटरेस्ट रेट लगेगा, नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको प्रोसेसिंग फीस देनी होगी। इसके अलावा यहाँ पर आपका जो एनुअल परसेंटेज रेट चार्ज किया जाएगा वो बीस पॉइंट पचानवे परसेंट किया जाएगा। इसके अलावा तेईस सौ इकतालीस रुपये हर महीने लगातार चौबीस महीनों तक आपकी किस्त आएगी। लोन लेने के लिए बस आपको प्रोवाइड बैंक डिटेल्स पर क्लिक करना है। उसके बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट है उस वाले बैंक अकाउंट को आपको सिलेक्ट करना है। जिस भी बैंक में आप पैसा लेना चाहते हैं या फिर जिस भी बैंक के अंदर आपका खाता है उस वाले बैंक अकाउंट का बैंक स्टेटमेंट आपको डालना होगा। स्टेटमेंट डालने के लिए चाहो तो आप नेट बैंकिंग के थ्रू स्टेटमेंट डाल सकते हो या फिर आपने ऑलरेडी अपना स्टेटमेंट डाउनलोड किया हुआ है तो आपको गेट ए लिंक पर क्लिक करना है। आपके पास एक लिंक आएगी, उस लिंक पर क्लिक करके आपको स्टेटमेंट की पीडीएफ को अपलोड कर देना है। जब आपका स्टेटमेंट अपलोड हो जाएगा उसके बाद आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि आप जो लोन लेना चाहते हो वो आप कितने महीनों के लिए लेना चाहते हो।
जितने महीनों के लिए आपको लोन लेना है उसको आपको सिलेक्ट करना है। नीचे आपका जो भी लोन रहेगा उसका जो भी अमाउंट होगा, जो भी उसकी समरी होगी वो आपको नीचे बता दी जाएगी, कितना प्रोसेसिंग चार्ज लगेगा, प्री ईएमआई कितना आपका काटा जाएगा, आपके अकाउंट में टोटल कितना पैसा आएगा वो आपको यहाँ पर नीचे देख लेना है। लोन लेने के लिए आपको प्रोसीड टू केवाईसी पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही अब आपको ऑटो पे चेकअप करना होगा। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आप ऑटो पे सेटअप कर देंगे तो जिस भी अकाउंट से आप ऑटो पे सेटअप करेंगे उसी वाले अकाउंट से ऑटोमेटिक हर महीने आपकी जो किस्त है, आपकी जो ईएमआई है वो ऑटोमेटिक कट होती रहेगी। यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करना है। जो भी आपका बैंक अकाउंट आपने सेलेक्ट किया है उसका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड आपको डालना है और प्रोसीड करना है। प्रोसीड करते ही आपका यहाँ पर ई नच मैंडेट होगा, चेक बॉक्स पर क्लिक करना है, सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपका जो यहाँ पर ई मैंडेट है वो कंप्लीट हो जाएगा और फाइनल आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, जिसे आप ओटीपी डाल देंगे तुरंत ही आपका जो पैसा है वो इंस्टेंट ही आपके अकाउंट के अंदर आ जाएगा। इसके अलावा लोन का पैसा अकाउंट के अंदर आते ही तुरंत के तुरंत आप उसको यूज में ले पाएंगे। इसके अलावा अब रही बात कि यहाँ पर आपने लोन तो ले लिया, लेकिन इस वाले लोन का रिपेमेंट आपको कैसे करना है, तो रही बात यहाँ पर ईएमआई की रिपेमेंट की, तो ऑटोमेटिक ई नच के टाइम जो भी आपने बैंक अकाउंट नंबर लगाया है उस वाले बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक आपकी जो किस्त है, आपकी जो ईएमआई है वो ऑटोमेटिक कट होती रहेगी। अगर ऑटोमेटिक आपकी किस्त कट नहीं होती है तो आपको इस वाले मोबाइल ऐप को ओपन करना है, आपको लोन वाले सेक्शन में जाना है और वहां पर आपको अपनी जो ईएमआई है, आपकी जो किस्त है उसको पे करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको उस पर क्लिक करके अपने लोन का जो पैसा है उसका आपको रिपेमेंट कर देना है। तो अगर आपको भी इस वाले मोबाइल ऐप से लोन लेना है तो इस वाले मोबाइल ऐप का नाम है टाटा न्यू। तो आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करो, ऐप को डाउनलोड करो और लोन के लिए अप्लाई करो।